दोस्तों आप देख पा रहे हो मेरे हाथ में यहाँ पे फ्लिपकार्ट का जो Credit Card है, यानी जो एक्सिस बैंक प्रोवाइड करता है, लेकिन उसके ऊपर में फ्लिपकार्ट का लोगो रहता है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। चार दिनों के अंदर में आपके घर के एड्रेस पे आ जाएगा। ये मेरा 110% मैं आपको प्रूफ के साथ इस वीडियो में बात करने वाला हूं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और काफी लोगों का एक समस्या है कि उनके फ्लिपकार्ट का जो एप्लीकेशन है उसके अंदर में तो अप्लाई करने का ऑप्शन ही नहीं आता है। मैं आपको बता दूं कि फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन के अंदर में दो जगह से अप्लाई करने का फीचर मिलता है। अब पता नहीं आप कौन से जगह से ट्राई किए हो और कौन सा जगह को आप ट्राई नहीं किए हो। साथ में दोस्तों यहाँ पे तीसरा भी ऑप्शन है जिसे तो 110% ये कार्ड तो आपको मिलना ही मिलना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के रिलेटेड कुछ भी अगर प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको 110% आपको रिप्लाई दे दूंगा। दोस्तों इस कार्ड की बहुत बड़ी प्रॉफिट है अगर आप लेते हो तो, लेकिन इस कार्ड का बहुत बड़ा एक नुकसान भी है, वो भी इस वीडियो में आपको बात करने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि चैनल के आने वाली वीडियो आप बिल्कुल ही मिस नहीं कर पाए। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों फाइनली मैं यहाँ पे ये जो पैक है, इस पैक से मैं इस कार्ड को बाहर निकालता हूँ। कार्ड कुछ किस तरह से दिखता है, बस एक लिफाफा था और उसके अंदर में ये इस तरह से कार्ड है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। इस कार्ड के ऊपर मैं यहाँ पे कि टेप मैंने लगाया हुआ है ताकि किस तरह से सेफ्टी में कुछ प्रॉब्लम नहीं आए, बिकॉज आजकल ऑनलाइन पे कुछ भी हो सकता है। तो कार्ड के अपने नंबर को भाई किसी के साथ आप शेयर मत कीजिए। बहुत स्मार्ट लोग हैं जो कार्ड के सिर्फ आगे का नंबर देख के ही आपके कार्ड से पैसे विड्रॉल कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। फाइनली मैं आपको दिखा दूं, कार्ड कुछ इस तरह से दिखता है। आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। इस कार्ड में चिप है, इस कार्ड से आप पैसे भी निकाल सकते हो एटीएम से। चार्ज क्या आएगी वो भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। फाइनल दोस्तों अभी मैं आपको लेके चलता हूं फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन के ऊपर में और वहां पे आपको बताता हूं कि सबसे पहला पहला एक कौन सी जगह है और दूसरी कौन सी जगह है जहां से आप कार्ड अप्लाई करने की दो जगह अलग अलग फीचर मिलता है और कहां से आपने ट्राई किया और कहां से ट्राई नहीं किया है वो भी आप इस पेज में देखने वाले हो। फाइनली आप देख पा रहे हो मैं यहाँ पे फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन में मैं लॉगिन हो चुका हूं। मेरे अकाउंट ऑलरेडी पहले से लॉगिन है और ये काम करने से पहले मतलब आपको अप्लाई करना है, फ्लिपकार्ट में चेक करना है, तो भाई फ्लिपकार्ट का अकाउंट आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो अकाउंट क्रिएट करके उसके बाद ही चेक कीजिएगा, नहीं तो वो वहां पे दिखाएगा ही नहीं, राइट। तो मैंने ऑलरेडी अपने अकाउंट में पहले से लॉगिन हूं। यहाँ पे कुछ लोग हैं, कुछ लोग मतलब 99% लोग क्या करते हैं, इस सर्च बार में सर्च करते हैं Credit Card. अब जैसे ही Credit Card सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पे Credit Card ये दिख रहा है यहाँ पे, तो सिंपली ऐसे ही होता है। एक्चुअली यहाँ पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे फिर शो होने लगता है, राइट। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करोगे देन आपके सामने इस कार्ड की पूरी सम, सम डिटेल्स आती है। लाइफ टाइम फ्री ऑफर है। अगर यहाँ से अगर आप कार्ड को अप्लाई करते हो और कार्ड अगर एक्सेप्ट होकर आपका आपके घर पे डिलीवर होता है तो ये कार्ड लाइफ टाइम आपको मिलती है फ्री और कोई भी ज्वाइनिंग चार्ज यहाँ पे नहीं लगता है। इस कार्ड की मैं कुछ चीजें बता दूं ऑफर की, तो दोस्तों यहाँ पे अनलिमिटेड 5% का ऑफर आपको फ्लिपकार्ट पे कभी भी आप शॉपिंग करोगे किसी भी प्रोडक्ट में तो उसमें आपको 5% का ऑफर तो एनी टाइम 24 आवर्स कभी भी कीजिए उसमें आपको रहता है। साथ में दोस्तों इस कार्ड की जो है नो कॉस्ट ईएमआई में भी इस कार्ड को यूज कर सकते हो। वेल, उसके बाद हम नीचे आते हैं, इस कार्ड की कुछ और थोड़ा डिटेल्स बता दूं तो ये कार्ड फ्लिपकार्ट के साथ साथ अगर आप मिंत्रा पे भी करते हो तो वहां भी 5% का कैशबैक आपको देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों यहाँ पे कुछ चीजें आप देख पा रहे हो, 4% का अनलिमिटेड कैशबैक जो यहाँ पे दिखा रहा है वो यहाँ पे टाटा स्काई और रिचार्ज वगैरह करने पे भी आपको मिल जाते हैं। इससे अगर आप ऑफलाइन में अगर आप कहीं भी इसे अगर आप यूज करते हैं किसी भी जगह पे तो आपको यहाँ पे दोस्तों 1.5% का आपको यहाँ पे भी हर ट्रांजैक्शन पे यहाँ पे ऑफ आपको देखने को मिलता है। फाइनली आप बात करते हैं, जैसे कि आप नीचे आते हो तो यहाँ पे 99% लोगों को यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखाता है। वो किन लोगों को, जो लोग सबसे ज्यादा फ्लिपकार्ट को यूज करते हैं, कोई भी शॉपिंग करते हैं, वहां पे मतलब यहाँ पे शो करता है। फाइनली यहाँ पे देख पा रहे हो मेरा यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे आस्क क्वेश्चन कर रहा है। तो फाइनली अगर ऐसा कर रहा है तो आपको सिंपली होम पेज पे आ जाना है, बिल्कुल होम पेज पे आना है। होम पेज पे आने के बाद में आपको यहाँ पे थ्री लाइन जो लेफ्ट साइड में दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। लेफ्ट साइड में क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे अकाउंट सेक्शन में आ जाना है। अकाउंट सेक्शन में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके अकाउंट की इंफॉर्मेशन सामने यहाँ पे आ जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। उसके बाद थोड़ा सा इस कार्ड को ऊपर लेके जाते हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है Flipkart Axis bank credit card apply now, तो आप यहाँ से कर सकते हो। सिंपल स्टेप है, आप अपना डिटेल डालना है, बस इस कार्ड को अप्लाई का वहां पे एक्शन आपको मिल जाएगी। फाइनली जब आप अप्लाई करते हो तो कार्ड जाता है एक्सिस बैंक के अंडर में और एक्सिस बैंक इसे प्रोसीड करता है, कंप्लीट करता है, देन कार्ड को डिस्पैच करता है आपके घर के एड्रेस पे। अगर आप एक्सिस बैंक का यूजर अगर आप रहते, मतलब वो या रहते हो तो आपको 99% चांस मिलता है कि आपको ये कार्ड मिल जाए। अदरवाइज इस कार्ड को ज्यादा से ज्यादा वो लोग क्या करते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं। मैंने हर आ, बहुत लोगों से सुना है कार्ड रिजेक्ट होता है। अब मान के चलो दोस्तों आपने दोनों जगह में ट्राई किया, आपने अप्लाई भी किया और आपके कार्ड रिजेक्ट हो गया। अब आपको क्या करना है, दूसरा रास्ता है जो मतलब तीसरा रास्ता है जो 110% कार्ड तो आपको मिलना ही मिलना है। अब फाइनली मैं बैक आता हूं, एक्सिस बैंक का यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन करते हैं और यहाँ पे आपको डिटेल्स में बताते हैं कि कहाँ पे आपको ये कार्ड देखने को मिल सकता है। लॉगिन पे मैं यहाँ पे क्लिक किया और मैंने अपना यहाँ पे यूजर पासवर्ड डालता हूँ। फाइनली यहाँ पे ये होम पेज यहाँ पे आ गया है। उसके बाद आपको दोस्त यहाँ पे Credit Card वाली जो यहाँ पे सेक्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। थोड़ी सी टाइम लगेगी इस पेज को ओपन होने में, तब तक हम दूसरी बात कर लेते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप जो है एक्सिस बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाके इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। चाहे आप एक्सिस बैंक का यूजर हो या एक्सिस बैंक का यूजर नहीं भी हो तो भी इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। फीस की थोड़ी बात करेंगे बाद में, अभी पेज ओपन हो गया है और फाइनली आप देख पा रहे हो मुझे यहाँ पे और कुछ पेमेंट मैंने यहाँ पे विड्रॉल भी किया है, मतलब विड्रॉल मीन्स यूज किया है। ये कार्ड यहाँ पे आप शो कर रहे हो, आप देख पा रहे हो यहाँ पे मैं इस कार्ड के ऊपर जैसे ही क्लिक करता हूँ, कार्ड की यहाँ पे जो मेरी अमाउंट यानी जो लिमिट है वो यहाँ पे सामने आप देख पा रहे हो नब्बे हजार प्लस यानी ninety six thousand ninety one thousand यहाँ पे मेरी सॉरी हाँ नाइन्टी वन थाउजेंड यहाँ पे मेरी लिमिट है। अब कार्ड को मैंने यूज नहीं किया, शॉपिंग नहीं किया कुछ भी, लेकिन अब जो है आपको कार्ड कहाँ पे दिखेगा ऑफर अप्लाई करने के लिए, तो आप जैसे Credit Card सेक्शन में आओगे तो मान के चलो यहाँ पे मुझे दो कार्ड यहाँ पे दोस्तों दिखाई दे रहा है, एक पहला ये और दूसरा ये। अब मान के चलो आपके पास दोनों में कोई भी कार्ड नहीं है, राइट, किसी तरह से कोई भी Credit Card नहीं है, तो आपको यहाँ पे जिस सीधे ब्लैंक दिखेगा। तो ब्लैंक दिखेगा तो ब्लैंक के नीचे जाओगे तो वो आपको कैसे दिखेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। इस कार्ड को मैंने अप्लाई कैसे किया था। फाइनली आप देखो इसे थोड़ा सा स्क्रीन ऊपर लेके जाते हैं तो यहाँ पे दो जगह में आपको Credit Card के यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे, और यहाँ पे आप जो देख पा रहे हो एक्सिस बैंक और फ्लिपकार्ट के अलग अलग तरह का कार्ड है, वीजा कार्ड ही है, अलग अलग टाइप्स का है, अलग अलग आपको लिमिटेड भी यहाँ पे ऑफर भी आपको मिलते रहते हैं। तो आप इजी यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। आप चाहे तो कस्टमर केयर से भी बात करके आप अप्लाई कर सकते हो, वो लोग आपको अप्लाई करके दे देंगे। अब फाइनली हम दोस्तों बात करते हैं इसकी कुछ चार्जेस की और कहां पे आपको चार्जेस लगते हैं। तो इसके चार्जेस देखो, जैसे मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप एक्सिस बैंक का यूजर हो तो आप जो है इजी अपने मोबाइल बैंकिंग से आके कर सकते हो या कस्टमर केयर से बात करके कर सकते हो। अगर आप एक्सिस बैंक का यूजर नहीं हो तो आप क्या है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट की लिंक डाला हुआ है, मतलब एक्सिस बैंक के ऑफिशियल लिंक है, जहां पे क्लिक करके आप एक्सिस बैंक के कस्टमर नहीं होने के बाद भी इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। बस आपको पांच सौ रुपए ज्वाइनिंग फीस लगते हैं और पांच सौ रुपए इसके एनुअल, मतलब एक साल में आपको पांच सौ रुपए इसको लगते हैं। अब ये बात मैं आपको एक और भी बता दूं कि पांच सौ रुपए नाम सुनकर डरो मत, लाइफ टाइम फ्री बहुत अच्छा लग रहा था दोस्तों। इस कार्ड को जब आप अप्लाई करते हो, पांच सौ रुपए अगर आपके इस कार्ड से अगर विड्रॉल भी होते, मतलब पांच सौ रुपए करते, एक्स्ट्रा फीस लगते पांच सौ रुपए। जैसे इस कार्ड को आप एक्टिवेट करोगे और फर्स्ट ट्रांजेक्शन करोगे एक्सिस बैंक का, मतलब इस कार्ड से फ्लिपकार्ट के ऊपर में, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं वहां पे पांच सौ रुपए के आपको वाउचर मिल जाएंगे, जिस वाउचर के आप रिडीम कर सकते हो किसी भी शॉपिंग को करते हो तो मीन्स फ्लिपकार्ट के ऊपर आप पांच सौ रुपए के वाउचर मिलेगा जिसे आप यूज कर सकते हो। तो फाइनली यहाँ पे आपको पांच सौ रुपए ज्वाइनिंग फीस तो खत्म हो गई। अब रही बात पांच सौ रुपए की एनुअल फीस, आप सोच रहे होंगे साल में पांच सौ रुपए लगेगा, तो भाई मैं आपको बता दूं अगर फ्लिपकार्ट से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो तो पांच परसेंट का उसमें ऑफर आपको मिलता है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे कैलकुलेटर भी आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे क्या सीन होने वाला है। सपोज मान के चलो आपने दस हजार रुपए का कोई भी प्रोडक्ट आपने यहाँ पे फ्लिपकार्ट से लिया, दस हजार रुपए के फ्लिपकार्ट से आप कोई प्रोडक्ट लेते हो तो पांच परसेंट दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हो पांच सौ रुपए आपको यहां भी रिटर्न आ जाते हैं। तो इस कार्ड की बहुत बड़ी प्रॉफिट तो आपने देख लिया। अब इस कार्ड की नुकसान क्या है, इस कार्ड की सबसे ज्यादा चार्जेस कहां लगती है दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस कार्ड के जो मुझे जो लिमिट मिला है विड्रॉल, वो भी मैं आपको दिखाता हूं, जस्ट वन सेकेंड।
अब इस कार्ड में मेरा लिमिट देख लीजिए, यहाँ पे आप शायद देख पा रहे हो तो आप यहाँ पे देख लीजिए इस कार्ड की जो लिमिट है दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हो मुझे जो इस कार्ड की लिमिट है, और मैं अभी आपको रीड करके बताता हूँ। इस कार्ड की लिमिट मुझे मिला है twenty seven thousand three hundred rupees जो मैं एटीएम विड्रॉल कर सकता हूं। इस कार्ड से मैं इंटरनेशनल और नेशनल मतलब डोमेस्टिक और आउट ऑफ कंट्री का भी आप कोई शॉपिंग करते हो किस तरह से कुछ भी ई कॉमर्स साइट पर जाके, तो इस कार्ड को आप यूज करते कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अब रही बात दोस्तों यहाँ पे ये पैसे विड्रॉल की, तो अगर आप कैश विड्रॉल करते हो किसी भी एटीएम से, वहां पे आपको हाई चार्जेस अप्लाई होते हैं। अब हाई चार्जेस अप्लाई क्या है, कितना परसेंट लगता है, अगर आपको वीडियो देखना है तो प्लीज आप मुझे कमेंट कीजिए। कल के आने वाले वीडियो उसी टॉपिक पे होगी जो अगर आप लोग आप लोगों के काफी सारे डिमांड होगा कि कार्ड के ऊपर मैं एक और वीडियो बना दो यार, कितना चार्जेस है, तो मैं एक वीडियो छोटा सा बनाकर आपको पूरा प्रूफ दिखा दूंगा कि कितने चार्जेस लगते हैं, बिकॉज उसमें भी मुझे रिसर्च करने होंगे और मुझे काफी सारे डिटेल्स निकालना पड़ेंगे कि रियल में इस कार्ड की क्या चार्जेस कहां पे है अगर एटीएम में यूज करते हो तो। फाइनली इस कार्ड के ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो दोस्तों आप कहीं भी यूज करोगे, ऑफलाइन, ऑनलाइन, पेट्रोलियम, कहीं भी, तो इस कार्ड से आपको प्रॉफिट ही मिलने वाला है, चाहे वो वन परसेंट मिले या आपको पांच परसेंट मिले। अब फिर भी किसी तरह से कुछ डाउट अगर आपको बचता है तो आप मुझे कमेंट में जरूर पूछेगा, हंड्रेड टेन परसेंट मैं आपको हेल्प जरूर कर दूंगा। दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मिलते हैं ऐसी एक और जबरदस्त वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching and take care.